साथियों आज इस बजेट में इंट्रिम बजेट तो है ही लेकिन ये बजेट इंक्लूजीव और इनोवेटिव बजेट है इस बजेट में continuity का confidence है ये बजेट विक्सीद भारत के चार स्थम युवा, गरीब, महला और किसान सभी को एमपावर करेगा निर्मला जी का ये बजेट देश के भविश के निर्मार का बजेट इस बजेट में 2047 के विक्सीद भारत की नीव को मजबूत करने की गारंटी है मैं निर्मला जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूँ साथियों इस बजेट में युवा भारत की युवा आकांग्शाओं का भारत की यंग एस्पिरेशन्स का प्रतिमिम्ब हैं बजेट में दो महत्वपूर नीने ले गए रिसर्च और इनोवेशन पर एक लाग करोड रुपय का फंड बनानी की गोशना की गई बजेट में टार्ट अफ को मिलने वाली टेक्स शुट के विस्तार का भी एलान किया गया है साथियों इस बजेट में फिस्कल डेफिसिट को नियंतरण में रखते हुए केपिटल एक्सपेंडिचर को ग्यारा लाग ग्यारा हजार एक सो ग्यारा करोड रुपय की एतिहासिक उंचाई दी गई है अर्थ सास्तियों की भाशा में कहें तो एक प्रकार से स्वीट स्पॉट है इससे खारत में 21 सदी के आधुनिक इंफ्रास्टर के निर्मार के साथ ही युवंगों के लिए अंगिनित रोजकार के नए अवसर प्यार होंगे बजेट में बंदे भारस्टेंडर की 40,000 आधुनिक बोगियात बनाकर उन्हें सामान्य यात्री ट्रेनों में लगाने का एलान किया गया इससे देश के अलग-अलग रेल रूट पर करोड़ों यात्रियों में आराम दायक यात्रा का अनुभव बढ़ेगा साथियों हम एक बड़ा लक्ष ताय करते हैं उसे प्राप्त करते हैं और फिर उससे भी बड़ा लक्ष अपने लिए ताय करते हैं गरीबों के लिए हमने गाओं और शहरों में चार करोड चे अधिक घर बनाए अब हमने दो करोड और नए घर बनाने का लक्ष रखा है दो करोड महिलाओं को लगपती दीदी बनाने का लक्ष रखा था अब इस लक्ष को बढ़ा कर तीन करोड लगपती दीदी बनाने का कर आइश्मान भारत योजना ने गरीबों की बहुत मदद की आंगनवाडी और आशा वरकर उन सब को इस योजना का लाब मिलेगा इस बजेट में गरीब और मद्यमबर को एमपावर कर दें उनके लिए आएके नए आउसर बनाने पर भी बहुत जोर दिया गया है रूप टॉप सोलर अभियान में एक करोर परिवारों को सोलर रूप टॉप के माद्यम से मुप्त बिजली प्राप्त होगी इतना ही नहीं सरकार को अतिरिक्त बिजली बेच कर लोगों को 15 से 20 हजार पतिवर्ष की आई भी होगी और हर परिवार को होगी साथियों आज जिस इंकम टैक्स रेविशन स्कीम की गोशना की गई है उससे मद्यंबर के करीब एक करोर लोगों को बड़ी रात मिलेगी पिछली सरकारों ने सामाने मानवी के सिर पर दसकों से ये बहुत बड़ी तलवार लटका कर रखी थी